तो इनकम टैक्स का जो नया प्रोविजन है, नई जो सेक्शन है 194Q TDS on purchase वाला, जो कि अब फाइनली 1 जुलाई 2021 से लागू हो चुकी है। तो अब जो कंपनियां इस 194Q की सेक्शन के क्राइटेरिया एरिया में आती है और वहाँ पर जो अकाउंटेंट लोग उस कंपनी की अकाउंटिंग वर्क देखते हैं, तो अब उनके ऊपर एक जिम्मेवारी और बढ़ गई है। तो अब जो अकाउंटिंग की जो प्रैक्टिस उनकी थी 30 जून 2021 तक, अब 1 जुलाई 2021 के बाद में अब थोड़ा बहुत परिवर्तन उनको अपनी अकाउंटिंग की प्रैक्टिस में भी करना पड़ेगा, क्योंकि अभी तक जितने टैक्स कंप्लायंस की जिम्मेवारी थी, अब उनके ऊपर एक टैक्स कंप्लायंस की जिम्मेवारी और बढ़ गई है। तो अब कह सकते हैं भी कहीं ना कहीं जो अकाउंटेंट लोग हैं अब उनके ऊपर एक जिम्मेवारी और डाल दी गई है। अब उनको अपनी प्रैक्टिस में भी बदलाव करना पड़ेगा और अकाउंटिंग मेंटेन करते वक्त कौन-कौन सी सावधानियां उनको रखनी है, ये सारी बातें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों अकाउंटेंट की एक छोटी सी लापरवाही या एक छोटी सी गलती उस कंपनी को पेनल्टी की तरफ भी लेके जा सकती है। तो हमें पेनल्टी की किस तरीके से बचना है, कौन-कौन सी सावधानियां हमें रखनी है, इसलिए इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना। तो दोस्तों वीडियो तो कर दीजिए लाइक, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम आपके लिए इस चैनल पर आगे भी इसी टाइप की नॉलेजेबल वीडियो लाते रहेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों हम पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे जो अब की 1 जुलाई 2021 के बाद में अकाउंटेंट लोगों को ध्यान में रखना है। तो जो फर्स्ट पॉइंट है वो ये है, अभी अभी तक जिन कंपनियों में ये जो 10 नंबर रजिस्ट्रेशन नहीं था, अब उनको 10 नंबर की रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत पड़ेगी। क्योंकि अभी तक तो क्या था भी उनके ऊपर जो उनके सप्लायर्स थे, जो उनके सेलर थे, वो उनके इनवॉइस के ऊपर टीसीएस लगाकर उनको गुड्स है जो सेल कर रहे थे। लेकिन अब तक उनकी कोई जिम्मेवारियां नहीं थी, वो सारी की सारी जो हेडेक थी वो सेलर की थी। लेकिन अब उनको अपने बायर्स का टीडीएस डिडक्ट करना पड़ेगा। अगर उनका बायर्स भी इसी क्राइटेरिया के अंदर आता है 194Q के सेक्शन में, तब उनको टीडीएस भी काटना पड़ेगा। अगर उनको टीडीएस काटना है तो टीडीएस काटने के बाद गवर्नमेंट को उनको डिपॉजिट भी करवाना पड़ेगा, टीडीएस की रिटर्न भी फाइल करनी पड़ेगी। तो इसके लिए सबसे पहले उनको 10 नंबर रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत पड़ेगी। सबसे पहला काम उनको करना यही होगा। अगर वो इससे पहले अगर वो टीडीएस की रिटर्न फाइल नहीं करते हैं तो, क्योंकि उनकी जिम्मेवारी अगर फर्स्ट टाइम टीडीएस डिडक्ट करने की आई है तो 10 नंबर की जरूरत पड़ेगी। पॉइंट नंबर 2 की हम बात करें तो अभी तक जो टैक्स कंप्लायंस की अगर हम बात करें तो जीएसटी रिटर्न की जो जिम्मेवारियां थी वो उनके ऊपर थी, जैसे कि मंथली जीएसटीआर 1 फाइल करना या मंथली जीएसटीआर 3 भी है, वो सारी डिटेल्स थी। लेकिन अब उनको मंथली के मंथली या मंथली तो क्या, अब उनको मतलब अपने जो सप्लायर्स है उनके जो Purchase Invoice है या उनके जो Advance Payment कर रहे हैं, अब उनको एंट्री वाइज टीडीएस भी डिडक्ट करना पड़ेगा। तो अब उनको एंट्री करते वक्त उनकी एक एंट्री है जो और बढ़ गई है टीडीएस कंप्लायंस की। तो ऐसे में उनको हर Purchase Invoice के साथ में ध्यान में रखना पड़ेगा भी कौन सा कोई भी ऐसा कोई Purchase Invoice है वो रह ना जाए जिसके ऊपर कोई टीडीएस डिडक्ट न हुआ, या फिर ऐसी कोई पेमेंट न रह जाए जो Advance Payment करी है उसके ऊपर जो टीडीएस है जो डिडक्ट होने से रह जाए। तो दोस्तों उसके बाद में हम बात करते हैं पॉइंट नंबर तीन की भी। अब उनको एक बार जो उनके जो बड़े बड़े सप्लायर्स हैं उनसे भी कंफर्म करना पड़ेगा भी अब उनकी जो कंपनी है वो 194Q के सेक्शन के मतलब क्राइटेरिया एरिया में आ रही है या नहीं आ रही, क्योंकि अभी तक मान लीजिए जो सप्लायर्स थे उन्होंने टीसीएस तो डिडक्ट नहीं किया, हो सकता है उन्होंने 50 लाख रुपए की अभी तक उनसे साथ बिलिंग नहीं करी हो, लेकिन उनके जो सेलर्स हैं उनकी जो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर की जो टर्नओवर है वो 10 करोड़ से ज़्यादा की है। तो हो सकता है अब जुलाई के बाद में उनका जो क्राइटेरिया है 50 लाख रुपए की मतलब जो ट्रांजैक्शन ज़्यादा वाला, हो सकता है जुलाई के मंथ में बढ़ जाए या अगस्त मंथ में बढ़ जाए। तो अब उनको भी ये अपनी कंपनी से कंफर्म करना पड़ेगा, अपने सेलर से भी आपकी जो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर की जो टर्नओवर है वो कितनी है, तो उसको भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। क्योंकि अभी तक आपको इस बात की ज़रूरत भी नहीं थी कि आप अपने सब सेलर से कंफर्म करो भी आपकी प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर की टर्नओवर कितनी है, लेकिन अब आपको एक एक जो भी आपके बड़े सप्लायर हैं, आपको लगता है भी आपने अभी तक पिछले सालों में उनके साथ काफ़ी ज़्यादा ट्रांजैक्शन करी है, आपको थोड़ा सा भी लगता है भी इनकी जो टर्न टोटल जो टर्नओवर है वो 10 करोड़ से ज़्यादा हो सकती है, तो उनसे आपको एक बार कंफर्म करना पड़ेगा। क्योंकि अब इसके अंदर जो टीडीएस फर्स्ट प्राइमरी पोजीशन पर जो टीडीएस डिडक्ट करने की जिम्मेवारी है वो फाइनली अब बायर्स के ऊपर आ गई है, ये इन्होंने इस सर्कुलर में कंफर्म कर दिया है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट जो मैटर है वो रहेगा Purchase Return की कंडीशन में, क्योंकि दोस्तों पहले तो क्या था, Purchase Return पे केवल हमें सीजीएसटी टैक्स, एसजीएसटी टैक्स या फिर आईजीएसटी टैक्स है उसी को ही एडजस्टमेंट करना पड़ता था, लेकिन अब बात आएगी टीडीएस की भी। तो एसजीएसटी, सीजीएसटी या फिर आईजीएसटी टैक्स वो तो रहना ही रहना है पहले की तरह। अब बात आएगी भी टीडीएस की कंडीशन में। हम टीडीएस तो पहले डिडक्ट कर चुके हैं परचेज के इनवॉइस पे, लेकिन उसी परचेज के इनवॉइस के अंदर कुछ जो प्रोडक्ट हमने रिटर्न कर दिए, तो ऐसी स्थिति के अंदर टीडीएस का भी कुछ ना कुछ मैटर रहेगा। तो ऐसी स्थिति में इस जो मतलब Purchase Return है यहाँ पर भी इन्होंने ये स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है भी आपको जो भी एडजस्टमेंट करना है वो आपको अपने जो सेलर है उनका जो नेक्स्ट इनवॉइस जो आएगा उस नेक्स्ट इनवॉइस के साथ आपको एडजस्टमेंट करना पड़ेगा।
ये यहाँ पर इन्होंने पॉइंट नंबर स्पष्ट रूप से इन्होंने यहाँ पर दे दिया डिटेल, ये इसमें Purchase Return में। तो यहाँ पर इन्होंने इस 4.3.3 आप जो पॉइंट है इसमें आप देख सकते हो, यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है बी, यहाँ से हम देखते हैं अगर thus before purchase return happens the tax must have already been deducted under section 194Q of the act on that purchase, यानी कि परचेज पे आपने अगर टीडीएस काट लिया है, if then the cash against this purchase return the money is refund by the seller, यानी कि अगर आपने कोई Advance Payment कर दी थी उसके ऊपर भी आपने टीडीएस डिडक्ट कर लिया, लेकिन उसमें से कुछ पेमेंट आपको सेलर ने रिफंड कर दी, या आपने परचेज करी Purchase Return आपने प्रोडक्ट कर दिया, तो उस कंडीशन में then the tax deducted may be adjust against the next purchase against the same seller, यानी कि जो नेक्स्ट Purchase Invoice आएगा उसके अगेंस्ट के अंदर आपको एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी, या Purchase Return तो परचेज जो नेक्स्ट इनवॉइस आएगा उसके अगेंस्ट एडजस्ट हो जाएगी, या फिर आपने Advance Payment करी है उसमें से काफ़ी हद तक पेमेंट आपके पास वापस रिटर्न हो चुकी है, तो आप जो नेक्स्ट पर उसको पेमेंट करोगे उसमें से आपको एडजस्ट करनी पड़ेगी, या फिर उसके आप Purchase Invoice के अगेंस्ट में एडजस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर एक बात उन्होंने ये भी लिख दी अभी, no adjustment is required if the purchase return in replaced by the goods by the seller, यानी कि आपने गुड्स को रिटर्न किया और उस गुड्स के अंदर रिप्लेस होके आपके पास कोई दूसरा सामान आ चुका है और जो वैल्यू है वो दोनों की इक्वल है, तब उस कंडीशन में आपको ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आपके पास जो रिप्लेस हुआ है वैल्यू दोनों की सेम रह चुकी है, क्योंकि वैल्यू आपने जिस मतलब जो अमाउंट बेसिक अमाउंट पे टीडीएस पहले डिडक्ट किया था वैल्यू आपकी सेम रह चुकी है, तो आपको जो नेक्स्ट Purchase Invoice के अगेंस्ट में जो टीडीएस एडजस्ट करना है वो उसी कंडीशन में करना है। अगर आपने जो परचेज रिटर्न किया है और वापसी में आपके पास जो सामान आया है उसकी वैल्यू के अंदर कोई डिफरेंस है, तब आपको नेक्स्ट Purchase Invoice में एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। ये एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी एक अकाउंटेंट के ऊपर आ गई है, क्योंकि अब उनको हर एक पॉइंट पे देखना पड़ेगा। अगर कोई Purchase Return होती है तो जो Purchase Return होने के बाद में जो नेक्स्ट इनवॉइस कौन सा आया है, जो आया है उसमें से जो Purchase Return हमने करी थी उसकी वैल्यू को हमने माइनस किया है या फिर नहीं किया। तो ऐसी स्थिति में काफ़ी मतलब एक टेंशन वाली बात है। अदरवाइज अगर आप इसको मतलब बिल टू बिल नहीं करोगे, अब काफ़ी सारे अकाउंटेंट लोग माइंड में ये चल रहा है अभी हम मंथ एंड के ऊपर हमारे जो मतलब सप्लायर्स है उनको डेबिट नोट इशू कर देंगे। तो ऐसी स्थिति में अब डेबिट नोट इशू करने में प्रॉब्लम तब नहीं होती अगर परचेज की नेट वैल्यू पे और Advance Payment की जो मतलब वैल्यू है उसके सेम वैल्यू के ऊपर अगर टैक्स डिडक्ट करना होता तब तो एडजस्ट हो जाता। अब परचेज की कंडीशन में आपको बेसिक वैल्यू पे टीडीएस डिडक्ट करना है और Advance Payment की कंडीशन में आपको पूरी पेमेंट के ऊपर टीडीएस है जो डिडक्ट करना है। यहाँ पर थोड़ा बहुत दोनों में डिफरेंस है। तो ऐसी स्थिति में आपको पूरा लेजर की स्टेटमेंट आपको देखनी पड़ेगी भी आपने उस पार्टी से टैक्सेबल परचेज कितनी करी है। तो ये आप जो सॉफ्टवेयर है उसमें G S T R टू जो बनता है वहाँ से भी आपको पता लग सकता है, क्योंकि टैक्सेबल वैल्यू वहाँ पर क्लियर हो जाएगी। या सॉफ्टवेयर में भी हम अलग अलग तरीके से देख सकते हैं भी टोटल टैक्सेबल वैल्यू कितनी है और जो टैक्स आया उसमें से टैक्सेबल जो जीएसटी की जो वैल्यू है उसको हम माइनस कर देंगे, तो आप मंथ एंड पे भी हम डेबिट नोट इशू कर सकते हैं। तो ऐसी स्थिति के अंदर अगर आप मतलब एंट्री वाइज अगर हम टीडीएस डिडक्ट कर लें तो शायद मेरे ख्याल से ज़्यादा बेटर रहेगा। तो दोस्तों काफ़ी हद तक ये तीन या चार पॉइंट ऐसे हैं जो अकाउंटिंग मेंटेन करते वक्त हमें ध्यान में रखना है, क्योंकि काफ़ी सारे इसमें और काफ़ी सारे भी रूल हैं, जैसे कि नॉन रेजिडेंस है। अब नॉन रेजिडेंस यानी कि बहुत सारे ऐसे ही कम मतलब ऐसे मतलब बिजनेसमैन मिलेंगे जो नॉन रेजिडेंस को भी सप्लाई मतलब बायर्स करते हैं या सेल करते हैं। तो ऐसी स्थिति के अंदर का दो या तीन पॉइंट ऐसे हैं जो अकाउंटेंट को अकाउंटिंग मेंटेन करते वक्त उनको सावधानियां रखनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे स्पष्ट है भी जिनकी टर्नओवर ज़्यादा है, बायर्स की अगर ज़्यादा है तो फर्स्ट प्राइमरी पे टीडीएस डिडक्ट करने की जिम्मेवारी बायर्स के ऊपर ही लगेगी, न कि टीसीएस वाला रूल अब लागू होगा। तो ऐसी स्थिति में अब सब पार्टियों से एक बार ये डिक्लेरेशन भी लेनी पड़ेगी भी आपकी प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के अंदर कितना टैक्स मतलब जो टर्नओवर थी वो कितनी है, ताकि हम आपके ऊपर टीडीएस डिडक्ट कर सकें। या आपको उनको ये बात भी एक रिमाइंडर देना पड़ेगा भी जैसे भी हमारी जो ट्रांजैक्शन है वो पचास लाख को क्रॉस करती है तो आप हमें इंडिकेट कर देना, हम आपके नेक्स्ट Purchase Invoice के ऊपर है जो टीडीएस डिडक्ट करना शुरू कर देंगे। और एक जिम्मेवारी ये भी आ गई, क्योंकि अब जो जीएसटी का जो टैक्स हम डिपॉजिट करवाते हैं वो तो हो सकता है भी हमारा टैक्स डिपॉजिट करवाने की जिम्मेवारी न बने, हो सकता है जो लास्ट मंथ वाला जो हमारा मतलब एक्स्ट्रा जो हमारा आ रहा है एक्सेस सीजीएसटी टैक्स, एसजीएसटी टैक्स या फिर आईजीएसटी टैक्स, उसमें से एडजस्ट हो जाता है। लेकिन ये जो टीडीएस की जो लायबिलिटी हमारी है ये हमें नेक्स्ट मंथ की सात तारीख तक इसको डिपॉजिट करवाना ही पड़ेगा। अगर हम एक बार भूल गए तो उसमें पूरे मंथ का हमें इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। तो ये सारी बातें अब थोड़ी बहुत जिम्मेवारियां अकाउंटेंट को लेनी पड़ेगी, जिससे कि आपकी जो कंपनी है वो किसी पेनल्टी से या इंटरेस्ट से बच सके। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपका भी कोई क्वेश्चन है, आपकी कोई भी कोई सजेशन है तो भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके नहीं रखा हुआ तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए Tally Prime सॉफ्टवेयर और वीजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की प्रैक्टिकल वीडियो लाते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।